तो हम इन लेक्चर्स के through environmental science UGC NET paper two के सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को देखने वाले हैं। आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे environmental geo science unit fourth का सबसे पहला टॉपिक यानी कि ओरिजिनेशन of earth. तो अर्थ का ओरिजिन लगभग 4.6 बिलियन ईयर्स अगो हुआ था। कैसे? शुरुआत में ये एक solid ball solidified cloud of dust and gases था, जो कि माना जाता है कि जब सन का क्रिएशन हुआ तो उसके लेफ्ट ओवर मटेरियल के थ्रू ये चीज़ें बनी। अर्लीस्ट पीरियड की बात करें, धीरे धीरे करके इस तरीके से फॉर्मेशन हुआ था। कोर जो है वो सॉलिड होता है और आयरन और उसके अलॉयज से मिलके बना होता है। मेंटल और क्रस्ट जो होता है oxides and silicates of metal से बना होता है और एटमॉस्फेयर में हमारी ये सारी गैसेस पाई जाती हैं, hydrogen, nitrogen, carbon monoxide and carbon dioxide etcetera. तो अर्थ जो है इस तरीके से अगर हम उसका लेयर निकालें, अगर हम अर्थ का ये स्ट्रक्चर देखें, सबसे अंदर होता है कोर, उसके ऊपर मेंटल, फिर सबसे ऊपर होता है हमारा ये रीजन क्रस्ट। कोर हमारा आयरन से बना हुआ है, मेंटल और क्रस्ट जो है वो ऑक्साइड्स और सिलिकेट्स ऑफ मेटल्स, मेटल से ही बना हुआ है मेनली, और एटमॉस्फेयर हमारा गैसेस से बना हुआ है। दूसरा इसमें हमारा टॉपिक है प्राइमरी जियोकेमिकल डिफ्रेंसिएशन। इसका मतलब ये है कि जब धीरे धीरे वो जो सॉलिडिफाइड डस्ट और गैसेस थी, धीरे धीरे जब वो आप पास आ रही थी, प्लैनेट का फॉर्मेशन कर रही थी, तो किस किस तरीके से हमारी डिफरेंट लेयर्स का फॉर्मेशन होता गया। जैसे क्रस्ट, मेंटल, कोर हमारा बना, एटमॉस्फेयर बना, हाइड्रोस्फीयर बना, तो किस तरीके से डिफ्रेंसिएशन होकर बना। ठीक है, तो materials inside the earth are arranged in a series of concentric layers of diffusing density. ठीक है, हम ये देखेंगे कि जितने भी मटेरियल हैं अर्थ के अंदर वो डेंसिटी के आधार पर उनका एक अरेंजमेंट हुआ है। अंदर जो कोर हम देख रहे हैं सबसे ज़्यादा डेंस है, उसके बाद फिर मेंटल, फिर उसके बाद क्रस्ट, उसके बाद हमारा आ जाता है एटमॉस्फेयर। इस तरीके से कंसेंट्रिक लेयर्स में डिक्रीजिंग डेंसिटी के तौर पर सारी लेयर्स अरेंज्ड हैं। यहाँ पे सबसे ज़्यादा, उससे कम, उससे कम और सबसे कम। Early earth got heated up due to, अब जब शुरुआत में अर्थ बना उसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा हाँ, गर्म हो गया था, हीट अप हो गया था। क्यों? रेडियो एक्टिव डिके हो रहा था उस समय यूरेनियम और थोरियम का। ग्रेविटेशनल कंप्रेशन की वजह से, चूँकि बीच में जब कोर का फॉर्मेशन हुआ वहाँ पे डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा थी तो ग्रेविटेशनल पुल होने लगा, कंप्रेशन होने लगा, साथ ही साथ मीटियोराइट इम्पैक्ट्स भी हुए। इन सारी वजहों की वजह से अर्थ जो है वो हीटअप हो गया। सबसे पहले उसके बाद बात आती है किस तरीके से हमारा क्रस्ट, मेंटल और कोर बना।
अब देखिए जैसे ही हर अर्थ जो है वो हीटअप हुआ, dust and gases began to unmix. जो भी डस्ट और गैसेस थी अनमिक्स होना धीरे धीरे शुरू हुए, हुए और अपनी डेंसिटी के आधार पर उनका डिफ्रेंसिएशन होता चला गया। आयरन देखिए भारी होता है, वो उसने कोर बना लिया, अंदर का कोर हमारा सॉलिड रहा और बाहर का मॉल्टन स्टेट में यानी लिक्विड स्टेट में। जो सिलिकेट्स थे उन, उसने मैग्मा ओशियन बना लिया, जो हमारे नीचे मैग्मा पूरा लिक्विड फॉर्म में है वो सिलिकेट्स ने बनाया। पोटेशियम, सोडियम और सिलिकेट्स ने क्रस्ट बनाया। आयरन, मैग्नीशियम सिलिकेट्स ने मेंटल बनाया। बेसाल्टिक ओशियानिक क्रस्ट, जो हमारा ओशियन है, ओशियन का के नीचे का क्रस्ट है वो बेसाल्टिक था। उसके बाद हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट बना, उससे कम डेंसिटी वाले थे। तो ये डेंसिटी हमारी डिक्रीजिंग डेंसिटी के ऑर्डर में इस तरीके से डिफ्रेंसिएशन हुआ। अब यूरेनियम और थोरियम की बात करें तो इनकी डेंसिटी काफ़ी हाई होती है, तो हमें ये एक्सपेक्ट करना चाहिए था कि इनको कोर में होना चाहिए था, लेकिन ये ज़्यादातर क्रस्ट और मेंटल में कंसनट्रेटेड हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि अभी हम आगे भी पढ़ेंगे कि जो सिलिकेट और ऑक्साइड मिनरल्स होते हैं, सिलिकेट जो हमारे मिनरल्स होते हैं, उनका कुछ क्रिस्टल स्ट्रक्चर होता है जिसमें कि ये आसा, आसानी से फिट हो सकते हैं, तो इन, इन ये जो है क्रस्ट और मेंटल में पाए जाते हैं। उसके बाद बारी आई हमारे एटमॉस्फेयर के फॉर्मेशन की। एटमॉस्फेयर का फॉर्मेशन हमारा तीन स्टेजेस में हुआ। पहली स्टेज में हमारे अर्थ पे हाइड्रोजन और हीलियम गैस थी जो कि सोलर विंड्स की वजह से ड्रिवन अवे हो गई, ठीक है। उसके बाद सेकेंड फेज़ में हमारा carbon dioxide, ammonia, water degassing, outpouring from earth's interior. Earth में उस समय बहुत ज़्यादा वॉल्केनोज वगैरह हो रहे थे, तो वॉल्केनोज में से कुछ गैसेस निकल रही थी अर्थ के अंदर से, जिनको जिसको डी गैसिंग नाम दिया गया। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बाहर आई हमारे एटमॉस्फेयर में, ये सारी गैसेस। थर्ड फेज़ में जो कि प्रेजेंट डे है, टू पॉइंट सेवन, इसका टाइम पीरियड टू पॉइंट सेवन से two point two billion years ago तक जो है ऑक्सीजन प्रीडोमिनेंट है सबसे ज़्यादा थर्ड स्टेज में। और सबसे पहली जो ऑक्सीजन रिलीज़ किया था वो किया था हमारे साइनो बैक्टीरिया ने। अब उसके बाद हमारे हाइड्रोस्फीयर का फॉर्मेशन हुआ लगभग 3.8 to 4.6 billion years ago. Dust particles and rocks of early earth contain up to 20% water. जो शुरुआत में अर्थ बना उसमें जो डस्ट पार्टिकल्स थे, रॉक्स थे, उनमें लगभग 20% पानी था। बाकी कैसे हुआ, आउट गैसिंग हो रही थी जिससे कि अर्थ कूल हो रहा था, वाटर वेपर भी निकल रहा था उसी दौरान, और वो वाटर वेपर निकल के फिर कंडेंस होके कंडेंसेशन हो रहा था उसका, और रेन के फॉर्म में वो अर्थ पे आ रहे थे, जिससे ओशियंस का फॉर्मेशन हो गया। केमिकल कंपोजिशन समय के साथ चेंज हुई। तो आज के इस लेक्चर में हमने देखा कि किस तरीके से अर्थ का ओरिजिन हुआ, प्राइमरी जियोकेमिकल डिफ्रेंसिएशन कैसे हुआ। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा। हम इन लेक्चर्स के थ्रू इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ही स्टडी करेंगे। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।